नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani. मेरी चैनल पे आप सभी भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी के लिए शुभकामना, शुभेच्छा, भगवान भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करे। हमेशा चिंता बनी रहती है, कोई ना कोई बात की चिंता बनी रहती है, फिक्र मन में हमेशा कोई ना कोई फिक्र हमेशा के लिए बनी ही रहती है। खुश कम और उदास ज़्यादा नजर आते हैं। कोई गुड न्यूज़ मिलती है, पीछे पीछे बैड न्यूज़ आती है। कुछ अच्छी खबर मिलती है आपको, पीछे पीछे बुरी खबर भी आती है। कोई भी काम में नुकसान होता रहता है, सभी काम में बाधाएं आती रहती है या नुकसान होता रहता है। साल में एक बार दुर्घटना अवश्य होती है, कोई ऐसी बीमारी लग जाती है जीवन पर्यंत दवाएं खानी पड़ती है। सूर्यास्त के बाद ज़्यादा चिंतित, उदास और दुखी नजर आते हैं। बिना जन्म पत्री देखे, बिना बर्थ चार्ट देखे समझ लेना शनि का अशुभ प्रभाव है, शनि ठीक नहीं है जन्मपत्री में। परिवार में कोई भी भाई बहन के साथ ये सभी बातें, ये जो मैंने ये सभी चीज़ें हो रही है, बिना जन्म पत्री देखे बोल देता हूँ आपका शनि ठीक नहीं है। शनि का अशुभ प्रभाव आपके जीवन पे अवश्य है। अगर ऐसा हो रहा है, दो दिन खुशी आती है, बाद में दस दिन दुख आता है, गम में रहते, उदास रहते हैं, ऐसा हो रहा है। कुछ उपाय आपको देता हूं, ये उपाय आप करें, आपके जो भी दुख है जीवन के, टुकड़े टुकड़े करके फेंक देने वाले ये उपाय है।
जो भाई बहन चैनल पे पहली बार आए हैं, मेरा ये पहला वीडियो देख रहे हैं, ऐसी जानकारी में आप रुचि रखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली ऑल नोटिफिकेशन बेल दबाए, परिवार से जुड़ जाए। वीडियो देखने के बाद कमेंट बॉक्स में बिना भूले जय श्री राम आप अवश्य लिखेंगे। दोस्तों, हर दिन छोटी अर्ज करता हूं आपको, जय श्री राम लिखे बिना आप वीडियो छोड़ के नहीं जाएंगे, चैनल छोड़ के नहीं जाएंगे। जो नए भाई बहन चैनल पे आए हैं, जो नए व्यूअर आए हैं, मेरी दूसरी चैनल है, चैनल का नाम है दिव्य टोटके। हर दिन दोपहर एक बजे मैं दूसरी चैनल से वीडियो शेयर करता हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक रखी है, ये वीडियो देखें, ये वीडियो के उपाय को आप ठीक से समझिए। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखे, लाइक करे ना करे कोई फर्क नहीं पड़ता है वीडियो को। जय श्री राम लिखने के बाद डिस्क्रिप्शन में जाए, वहाँ लिंक ओपन करे, वहाँ वीडियो देखे, वो चैनल को सब्सक्राइब करे। आपके जीवन में कोई भी परेशानी है, कोई भी समस्या है, आप मुझे कमेंट करके बताएं। एक दो दिन में ही आपकी जो भी परेशानी है, जो भी समस्या है, वीडियो के माध्यम से आपको अवश्य मिल जाएगा उपाय, समाधान वीडियो के ही माध्यम से आपको अवश्य मिल जाएगा। एक बात का ख्याल रहे, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो ही आप कमेंट में आपकी समस्या बताएं। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं और आपकी समस्या लिखते हैं, मैं आपकी समस्या का समाधान ढूंढ के आपके साथ शेयर करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब करके आपने रखी नहीं है, वीडियो दूसरे दिन आपको मिलेगा नहीं। मेरी मेहनत, आपकी आशा दोनों बेकार जाएंगी।
अगर ऐसी सभी समस्या आपके जीवन में है, कोई बीमारी लग गई है, जीवन जीवन पर्यंत दवाएँ खानी पड़े, चिंतित रहते हैं, कोई भी बात से चिंतित रहते हैं, चिंता। दोस्तों बीच में एक बात बता दूं आपको, चिंता देने वाला कोई ग्रह है तो वो है शनि। शनि ठीक नहीं है तो जन्मपत्री में कोई ना कोई बात की चिंता हमेशा आपके जीवन में बनी ही रहेगी। वैसे शनि कोई कौन से भाव में है वो देखा जाता है, दूसरा कौन सा ग्रह है साथ में। मगर ये जो उपाय आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपकी जन्मपत्री देखनी नहीं है, आपकी जन्मपत्री में शनि भी देखना नहीं है, कहाँ है, कौन से भाव में बैठा है, कौन सी राशि में है, आपकी कौन सी राशि है, कुछ नहीं देखना है। सिर्फ ये उपाय करें। उपाय में कोई नुकसान नहीं होने वाला है, फायदा ही फायदा है। अगर शनि आपको शुभ फल दे रहा है तो और और ज़्यादा प्रसन्न होंगे शनिदेव। लोहे का तो या तो स्टील का दीपक ले, स्टील का या लोहे का दीपक ले। सूर्यास्त के बाद लंबी बाती वाला दीपक जलाना है आपको। काली उड़द की दाल ले, घर की पश्चिम दिशा में ब्लू या तो काले वस्त्र के ऊपर थोड़ी दाल रखे, दाल के ऊपर वो लोहे का छोटा बर्तन रखे, दीपक रखे लंबी बाती वाला, अंदर सरसों का तेल डाले। घर की पश्चिम दिशा में हर दिन ये दीपक आप जलाना चालू कर दें। दूसरे दिन सुबह में जो दाल आपने आसन रखा था दाल का, वस्त्र को कुछ नहीं करना है, काला वस्त्र रहने दे, दाल निकाल दे, थोड़ी एक चुटकी दो चुटकी दाल रखनी है, उड़द की काली दाल। दाल को उठा ले, नीम के पेड़ के नीचे जाके उस दाल को बिखेर दे। ये प्रयोग आप हर दिन करें। हर शनिवार के दिन काली उड़द की दाल ले, थोड़ा गुड़ ले, बजरंग बली के मंदिर में दान करें। 50 ग्राम 100 ग्राम की मात्रा में काली उड़द की दाल ले, 50 ग्राम 100 ग्राम की मात्रा में गुड़ ले, ये दोनों चीज बजरंग बली के मंदिर में दान करना चालू कर दे। कम से कम 8 शनिवार तो ये प्रयोग आप अवश्य करें, 8 शनिवार तक ये दान अवश्य करें। कर सकते हैं तो लगातार दान करें, शनि ठीक नहीं है तो।
काली उड़द की दाल ले, काले तिल ले, एक मुट्ठी काली काली उड़द की दाल ली तो एक मुट्ठी काले तिल ले, एक मुट्ठी चीनी या शक्कर ले, सभी चीज़ों को मिक्स के पाउडर कर दे। हर शनिवार के दिन सूर्यास्त के समय सूर्य अस्त हो जाए उनसे थोड़ी देर पहले उजाला रहेगा। सूर्य अस्त होने के बाद भी थोड़ी देर उजाला रहेगा। चींटियों को डाले। आपके घर में से पश्चिम दिशा की ओर चले आप, जहाँ जहाँ आपको दिन में देख ले कहाँ कहाँ चींटियाँ है, दिन में एक चक्कर लगा के देख ले कहाँ कहाँ चींटियाँ रहती है। सूर्यास्त के बाद ये तीन चीज घर में से निकलने के बाद पश्चिम दिशा की ओर चले और ये सभी चीज चींटियों को, कीड़े मकोड़े को, ये सभी चीजें डाल दे। तो तीन प्रयोग करें दोस्तों, तीन उपाय करें, कम से कम आठ शनिवार तक ये प्रयोग करें। दीपक जलाते हैं, कोई दिन भूल जाते हैं, घबराए मत, चिंता मत करें, कोई नुकसान नहीं होने वाला है। घर में अशुद्धि है, आप कहीं बाहर गए हैं, दीपक मत जलाए, मगर कम से कम जला सकते हैं तो लगातार शनिवार से चालू करके आठ शनिवार तक दीपक को आपकी पश्चिम, घर की पश्चिम दिशा में आप जलाए। बदलाव देख के दोस्तों, रिजल्ट देख के आप दंग रह जाएंगे। चौंकाने वाले रिजल्ट चौंकाने वाले होंगे, बदलाव चौंकाने वाले होंगे। बस दोस्तों, जय श्री राम लिख दिया होगा आपने। डिस्क्रिप्शन में जाए, लिंक ओपन करें, वीडियो देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वहाँ भी परिवार से जुड़ जाए। धन्यवाद। वंदे मातरम।